शेयर मार्केट और स्टॉक मार्केट एक ऐसा मार्केट है जहां बहुत से कंपनीज के शेयर्स खरीदे और बेचे जाते हैं। ये एक ऐसी जगह है जहां कुछ लोग या तो बहुत पैसे कमा लेते हैं या तो अपने सारे पैसे गवा देते हैं। किसी कंपनी का शेयर खरीदने का मतलब है उस कंपनी में हिस्सेदार बन जाना। आप जितने पैसे लगाएंगे उसी के हिसाब से कुछ प्रतिशत के मालिक आप उस कंपनी के हो जाते हैं, जिसका मतलब ये है कि अगर उस कंपनी को भविष्य में मुनाफा होगा तो आपके लगाए हुए पैसे से दुगना पैसा आपको मिलेगा और अगर घाटा हुआ तो आपको एक भी पैसे नहीं मिलेंगे, यानी कि आपको पूरी तरह से नुकसान होगा। जिस तरह शेयर मार्केट में पैसे बनाना आसान है, ठीक उसी तरह यहाँ पैसे गंवाना भी उतना ही आसान है, क्योंकि शेयर बाजार में उतार चढ़ाव होते रहते हैं। तो शुरू करते हैं शेयर मार्केट के बारे में जानकारी। शेयर बाजार में शेयर कब खरीदे? स्टॉक मार्केट में शेयर खरीदने से पहले आप इस लाइन में पहले एक्सपीरियंस गेन कर लें कि यहाँ कैसे और कब इन्वेस्ट करना चाहिए और कैसी कंपनी में आप अपने पैसे लगाएंगे, तब जाकर आपको मुनाफा होगा। इन सब चीजों का पता लगाएं, ज्ञान बटोरे, उसके बाद ही जाकर शेयर मार्केट में निवेश करें। शेयर मार्केट में कौन सी कंपनी का शेयर बढ़ा या गिरा, इसका पता लगाने के लिए आप इकोनॉमिक टाइम्स जैसे न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं या फिर एनडीटीवी बिजनेस न्यूज़ चैनल भी देख सकते हैं। ये जगह बहुत ही रिस्क से भरी हुई होती है, इसलिए यहाँ तभी निवेश करना चाहिए जब आपकी आर्थिक स्थिति ठीक हो, ताकि जब आपको घाटा हो तो आपको उस घाटे से ज्यादा फर्क ना पड़े। या तो फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं कि शुरुआत में आप थोड़े से पैसे से निवेश करें ताकि आगे जाकर आपको ज्यादा झटका ना लगे। जैसे जैसे आपका इस फील्ड में नॉलेज और एक्सपीरियंस बढ़ेगा, वैसे वैसे आप धीरे धीरे अपने निवेश को बढ़ा सकते हैं। शेयर मार्केट में पैसे कैसे लगाएं? शेयर मार्केट में पैसा कमाने के लिए आपको एक demat अकाउंट बनाना होता है। इसके भी दो तरीके हैं। पहला तरीका तो आप एक ब्रोकर यानी कि दलाल के पास जाकर एक demat अकाउंट खोल सकते हैं। demat अकाउंट में हमारे शेयर के पैसे रखे जाते हैं, जिस तरह की हम किसी बैंक के खाते में अपना पैसा रखते हैं, ठीक उसी तरह। अगर आप शेयर मार्केट में निवेश कर रहे हैं तो आपका demat अकाउंट होना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि कंपनी को मुनाफा होने के बाद आपको जितने पैसे मिलेंगे वो सारे पैसे आपके demat अकाउंट में जाएंगे, ना कि आपके बैंक अकाउंट में। और demat अकाउंट आपके सेविंग्स अकाउंट के साथ लिंक होकर रहता है। अगर आप चाहे तो उस demat अकाउंट से अपने बैंक अकाउंट में बाद में धन राशि ट्रांसफर कर सकते हैं।
demat account बनाने के लिए आपका किसी भी बैंक में एक सेविंग्स अकाउंट होना बहुत ज़रूरी है और प्रूफ के लिए पैन कार्ड की कॉपी और एड्रेस प्रूफ चाहिए होती है। दूसरा तरीका है कि आप किसी भी बैंक में जाकर अपना demat account खुलवा सकते हैं, लेकिन आप अगर एक ब्रोकर के पास से अपना अकाउंट खुलवाएंगे तो आपको उससे ज्यादा फायदा होगा, क्योंकि एक तो आपको अच्छा सपोर्ट मिलेगा और दूसरा आपके निवेश के हिसाब से ही वो आपको अच्छी कंपनी सजेस्ट करते हैं जहां आप अपने पैसे लगा सकते हैं। ऐसा करने के लिए वो पैसे भी लेते हैं। इंडिया में दो मेन stock exchange हैं, वो है बॉम्बे stock exchange BSE और नेशनल stock exchange NSE। यहाँ ही शेयर खरीदे और बेचे जाते हैं। ये जो ब्रोकर्स होते हैं वो stock exchange के सदस्य होते हैं। हम सिर्फ उनके जरिए ही stock exchange में ट्रेडिंग कर सकते हैं। हम सीधे स्टॉक मार्केट में जाकर कोई भी शेयर खरीद या बेच नहीं सकते। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।